हेलो फ्रेंड्स, मैं हरेंद्र प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम लोग The Light Of Asia के एक long answer type question का अध्ययन करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग बिना समय गवाए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन है, what does the prince say to Channa when he sees the sick man. कह रहा कि what does the prince say, राजकुमार, राजकुमार क्या कहते हैं टू चन्ना, चन्ना से when he sees the sick man, जब वह बीमार व्यक्ति को देखते हैं। राजकुमार जब बीमार व्यक्ति को देखते हैं तो वह चन्ना से क्या कहते हैं। तो आइए फ्रेंड्स इसके आंसर को स्टडी करते हैं। देखिए लिखा है कि ड्यूरिंग द सेकेंड विजिट, कह रहा है कि अपने दूसरे भ्रमण के दौरान, ड्यूरिंग लगता है द्र-, दौरान के लिए, यहाँ, यहाँ विजिट मतलब भ्रमण, अपने दूसरे भ्रमण के दौरान मतलब अपने, अपने राज्य के दूसरे भ्रमण के दौरान, द प्रिंस वाज ड्रेस्ड, राजकुमार ड्रेस पहने हुए थे, वस्त्र पहने हुए थे, लाइक ए मर्चेंट, एक व्यापारी की तरह, एंड हिज चैटर चन्ना, और उनका सारथी Channa was in the dress of his clerk, उनके एक मुनीम का वेश धारण किए हुए था, अर्थात एक क्लर्क का वेश धारण किए हुए था। They went on foot by the common street, कह रहे कि दे वेंट ऑन फुट, वे पैदल ही गए, बाय द कॉमन स्ट्रीट, कह रहे कि आम रास्ते से, कह रहे कि आम रास्ते से वे पैदल ही गए। And met different kinds of persons, और वह जो है मेट मिले डिफरेंट काइंड्स ऑफ पर्सन, भिन्न भिन्न प्रकार के व्यक्तियों से। उसके बाद है कि व्हेन, जब they reached the river bridge, कह रहा है कि जब वे नदी के ब्रिज के पास पहुँचे, अर्थात नदी के पुल के पास पहुँचे, दे सा अ सिक मैन, तो उन्होंने एक बीमार व्यक्ति को देखा। He was lying by the road side, कह रहा कि वाज लाइंग, वह पड़ा हुआ था, बाय द रोड साइड, सड़क के किनारे, कह रहा वह सड़क के किनारे पड़ा हुआ था। ही, ही वाज पेनफुली क्राइंग, कह रहा है कि इसमें कह रहा है कि he was painfully, painfully means कष्टपूर्वक, क्राइंग माने चिल्लाना या रोना, फॉर हेल्प, कह रहा है कि he was painfully crying for help, वह, वह दर्दपूर्वक मदद के लिए चिल्ला रहा था। उस व्यक्ति ने कहा कि आह द पेन, ओ कष्ट, गुड पीपुल, भले व्यक्तियों, हेल्प, मदद करो। उस आदमी ने कहा कि भले व्यक्तियों मदद करो। सिद्धार्थ रैन टू हिम, सिद्धार्थ दौड़कर उस, उसके पास गए, एंड लिफ्टेड हिम, और उसे उठा लिया। He put the sick man's head on his knee, put means होता है रखना, पुट मीन्स रखना होता है। कह रहा he put the sick, sick man's head, उन्होंने उस बीमार व्यक्ति के सिर को रखा ऑन हिज नी, अपने घुटने पर। नी मीन्स घुटना होता है, K N W knee means घुटना। उन्होंने बीमार व्यक्ति को, बीमार व्यक्ति के सिर को अपने घुटने पर रखा। He comforted the sick man, उन्होंने ही कंफर्टेड, उन्होंने सांत्वना दी द सिक मैन, बीमार व्यक्ति को, विथ हिज सॉफ्ट टच, अपने एक कोमल स्पर्श से। उन्होंने बीमार व्यक्ति को अपने कोमल स्पर्श से सांत्वना प्रदान की।
Then he asked Channa, तो उन्होंने चन्ना से पूछा, why is this man unable to speak? Unable means असमर्थ और स्पीक मीन्स बोलना। तरह तो उन्होंने चन्ना से पूछा कि why is this man unable to speak, यह आदमी बोलने में असमर्थ क्यों है, मतलब बोल क्यों नहीं पा रहा है। Then चन्ना रिप्लाइड, तब चन्ना ने उत्तर दिया दैट की the man was suffering with some fatal disease. Sorry, यहाँ पर फ्रॉम होगा, बना फ्रॉम होगा, यहाँ बाय मिस्टेक हो गया है। कह कि then चन्ना रिप्लाइड, तब चन्ना ने उत्तर दिया कि the man was suffering from some fatal disease, कि आदमी किसी घातक बीमारी से पीड़ित है। फैटल मतलब घातक, डिजीज मतलब बीमारी। ऑल his natural powers, कह रहे उसकी सारी प्राकृतिक शक्तियाँ आप सिंह देखने की, हियरिंग सुनने की, एंड थिंकिंग और सोचने की, वेर इन डिसऑर्डर, वह अव्यवस्थित हो गई है। डिसऑर्डर मतलब अव्यवस्थित। उसकी सारी जो सु, जो सुनने की, सु, सुनने की, देखने की और जो सोचने की जो उसकी स्वाभाविक शक्ति है वह अव्यवस्थित हो गई है। डिसऑर्डर का मतलब अव्यवस्थित। The flow of, sorry, the flow of blood in his body was irregular. कह रहा है कि the flow of, the flow of blood, खून का बहाव इन हिज बॉडी, उसके शरीर में वाज इरेगुलर मतलब अनियमित हो गया है। उसके शरीर में खून का बहाव अनियमित हो गया है। It was boiling, यह उबल रहा है। उन्होंने कहा कि यह उबल रहा है। His heart beats, कह रहा है उसकी धड़कने, हार्ट बीट मीन्स हृदय की धड़कने या धड़कने, his heart beat were not normal, उसकी जो धड़कन है वो नॉर्मल नहीं है, मतलब सामान्य नहीं है। He was breathing, वह सांस ले रहा है विथ डिफिकल्टी, कठिनाई से, वह कठिनाई से सांस ले रहा है। यहाँ फुल स्टॉप रहेगा। He was suffering from a sudden attack of illness, कह रहा कि वह सफरिंग, वह पीड़ित है, from a sudden attack of illness, कह रहा बीमारी के अचानक आक्रमण से। सडन अटैक मतलब अचानक आक्रमण और इलनेस में बीमारी, वह बीमारी के अचानक आक्रमण से पीड़ित है। He would die, वह मर जाएगा, when his disease, जब उसकी बीमारी एंडेड his energy fully, कह रहा कि एंडेड समाप्त कर देगी, his energy fully, उसकी ऊर्जा को फुली पूर्ण रूप से, कह रहा वह मर जाएगा जब बीमारी उसकी ऊर्जा को पूरी तरह से क्या करेगी, नष्ट कर देगी। चन्ना एडवाइस्ड, चन्ना ने सलाह दिया, एडवाइस चन्ना ने राजकुमार को सलाह दिया, not to hold the sick man, उस व्यक्ति को न पकड़ने के लिए, होल्ड मीन्स पकड़ना, चन्ना ने राजकुमार को उस व्यक्ति को न पकड़ने की सलाह दिया, अदरवाइज नहीं तो the disease might attack even him, नहीं तो बीमारी उन पर भी अटैक कर सकती है। Even him, attack even him. फिर उसके बाद है then the Prince asked, तब राजकुमार ने पूछा, if many others suffered like that, कह कि यदि बहुत सारे लोग ऐसे कष्ट सहते हैं, that man, उस व्यक्ति की तरह, से पूछा है, फिर से then the Prince asked, तब प्रिंस ने पूछा कि if man others, क्या दूसरे व्यक्ति भी सफर्ड कष्ट सहते हैं लाइक that man, उस व्यक्ति की तरह। चन्ना रिप्लाइड, चन्ना ने उत्तर दिया, this comes in many forms to all men. उन्होंने कहा कि this comes, यह आती है, यह का मतलब बीमारी आती है, इन मेनी फॉर्म्स, कई रूपों में, टू ऑल मेन, सभी व्यक्तियों को। Then Prince asked again, तब प्रिंस ने पुनः पूछा, if the ills come all of a sudden and unseen. उन्होंने पूछा कि क्या the ills बीमारी जो है, क्या बीमारियाँ come all of a sudden अचानक आती हैं एंड, एंड अनसीन और बिना दिखाई दिए आती हैं। अनसीन मीन्स अनजान रूप से बिना दिखाई दिए। चन्ना सेठ, चन्ना ने कहा, like the sly snake, Channa ने कहा कि हाँ, उन्होंने कहा कि लाइक the sly snake, एक चालाक सर्प की तरह दे कम वे आती हैं, मतलब वे, वे एक चालाक सर्प की तरह आती हैं, that stings unseen, जो बिना दिखाई दिए काट लेता है। वो, उन्होंने, चन्ना ने कहा कि हाँ, वह जो है उस, उस सर्प की तरह है जो सर्प बिना दिख-, जो बिना दिखाई दिए आता है और काट लेता है। ठीक उसी तरह बीमारियाँ भी बिना दिखाई दिए आती हैं और अप-, और व्यक्ति के ऊपर अटैक कर देती हैं। प्रिंस आस्कर चन्ना, प्रिंस ने चन्ना से पूछा, what happened, क्या होगा if man grew older and older. उसने कहा कि यदि व्यक्ति वृद्ध और वृद्ध होता जाए। चन्ना ने पूछा कि यदि व्यक्ति वृद्ध और वृद्ध होता जाए तो क्या होगा। चन्ना रिप्लाइड, चन्ना ने उत्तर दिया, दे डाई प्रिंस। तो चन्ना ने उत्तर दिया कि प्रिंस दे डाई, वे मर जाएँगे, अर्थात जब व्यक्ति बूढ़ा और बूढ़ा हो जाएगा तो वह अंत में मर जाएगा, उनका कहने का मतलब है। तो फ्रेंड्स ये रहा एक important question The Light Of Asia का, और आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। और friends The Light Of Asia का के दो, जो पोएम है पूरा हिंदी एक्सप्लेनेशन मैंने इसको टेन पार्ट में पूरा कंप्लीट किया है और टेन पार्ट में अलग-अलग पार्ट मैंने वीडियो बना करके अपलोड किया है। यदि आप उनको देख लेते हैं तो, तो इस पोएम को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। Thank you.